नमस्कार दोस्तों, स्वदेशी चिकित्सा में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम जो कि पेड डाइट है, जो कि sugar के रोगियों के लिए, जो कि पैसे में जो डाइट बताते हैं, आज हम आपको वही डाइट बिल्कुल फ्री में बताने जा रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल फ्री में। आप अपने घर पर ही रहकर ही इस डाइट को अपना सकते हो और आप बिल्कुल दवाइयों से मुक्त हो सकते हो। आपकी दवाइयाँ पूरी तरह से बंद हो जाएंगी। 90% लोगों की दवाइयाँ दवाइयाँ इसी डाइट से छूट जाती हैं, बंद हो जाती हैं। जो रोगी पाँच पाँच सात सात सालों से दवाइयाँ ले रहे थे, उनकी दवाइयाँ सिर्फ और सिर्फ इसी डाइट के द्वारा ही बंद हो चुकी हैं। सिर्फ आपको ये डाइट लेनी है, इसके सिवाय यदि आपने कुछ भी नहीं किया तो भी आपकी दवाइयाँ पूरी तरह से बंद हो जाएंगी। तो डाइट को पूरी तरह से समझने के लिए आप ये पूरा वीडियो जरूर देखें। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे और उस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि सभी लोगों को इसका फायदा मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो मान लो किसी को sugar है, तो मान लो वो sugar की जांच कराता है तो उसको कितनी है रिजल्ट में, मान लो कितना मिले तब इसका प्रयोग करना है। जैसे मान लो किसी को खाना खाने के बाद में 200-250 तक, खाना खाने के दो घंटे बाद में 200-250 तक, 300 तक यदि sugar रहती है तो उसकी sugar इस डाइट से आसानी से ठीक हो जाती है। बल्कि यहाँ तक देखा है हमने कि 400 प्लस भी जिसकी sugar है उसकी भी इस डाइट से आराम से नॉर्मल लेवल पर आ जाती है। बाकी यदि कुछ भी न करें तो भी थोड़ी बहुत इसमें आयुर्वेदिक यदि मेडिसिन ऐड कर दे तो बहुत ही जल्दी उसकी नॉर्मल लेवल पर आ जाती है। पर बस बाकी आपको इसी डाइट का ही सेवन करना, आप कुछ भी मत लो तब भी आपकी नॉर्मल लेवल पर आ जाएगी, है ना। तो अब कैसे करना है चलिए समझते हैं पूरी इस DIP diet को। आपको डाइट में क्या लेना है, सुबह आपको खाली पेट, देखो सबसे पहले तो आपको चाय कॉफी वगैरह और दूध वगैरह बंद कर देना है। कोई भी पैकेट बंद चीज आपको कोई भी नहीं लेना, आपको घी वगैरह नहीं लेना, दूध वगैरह आपको नहीं लेना, चाय कॉफी वगैरह आपको नहीं लेना।
नम, नमकीन इत्यादि तले भुने जो ज़्यादा चीज़ें होती हैं वो आपको नहीं लेनी है। तो ये सारी चीज़ें तो आपको बंद करनी है। और सुबह खाली पेट उठते ही आपको कूला नहीं करना है, पहली बात तो। जिन लोगों को कूला करने की आदत है तो ऐसा करें कि वो रात को दांत साफ करके सो जाएं, सुबह उठ करके आपको कूला नहीं करना है। जो मुंह में लार बनती है उनको उसको अवश्य अंदर लेके जाना है। तो सुबह उठते ही आपको, सुबह एक तो उठने का टाइम आपको फिक्स करना है। उठने का टाइम आपको क्या करना है, लगभग पाँच बजे तक आपको उठ ही जाना है। पाँच बजे तक आपको फ्रेश हो लेना है और सुबह उठते ही आपको खाली पेट पानी लेना है, ठीक है। सबसे पहले आपको पानी पीना है, मौसम के हिसाब से आप नॉर्मल पानी पी सकते हैं, है ना। पानी पीना है आपको, कुल्ला नहीं करना है। उसके बाद में फ्रेश इत्यादि होकर के खाली पेट आपको क्या लेना है, खाली पेट लेना है आपको अदरक और तुलसी। अदरक और तुलसी लेना कैसे है कि तुलसी के कुछ पत्ते लेने हैं और अदरक को थोड़ा सा कूट लेंगे, इन दोनों को कूट करके और गर्म पानी लेना है एक डेढ़ गिलास और उसमें आपको उठाना है। जब ये अच्छी प्रकार से उठ जाए, ठीक है, उबलने लगे पानी, तब या फिर लगभग पानी आधा रह जाए, आधा या फिर एक चौथाई रह जाए, तब आपको उतार लेना है। उसको छान करके आप इसको प्रयोग करेंगे सुबह खाली पेट, तो आपको ये लेना है। उसके बाद में दोपहर बारह बजे तक आपको चार टाइप के फल लेने हैं। चार टाइप के आपको लेने ही लेने हैं। और कितने लेने हैं, जितना आपका वेट है। मान लो आपका वेट सत्तर किलो है, सत्तर को दस से हम गुणा करेंगे कितना होगा, सात सौ, तो सात सौ ग्राम आपको लेने हैं। मान लो किसी का वेट साठ है तो साठ को दस से गुणा करेंगे कितना होगा, छह सौ, तो छह सौ ग्राम। तो चार टाइप के कोई भी फल आप ले सकते हो, कोई भी, चाहे मीठे हो खट्टे हो, कोई भी फल आप ले सकते हो, जो आपको पसंद हो, मौसम के हिसाब से जो कि मौसम में चल रहा होता है वही फल आपको लेना है। तो चार टाइप के फल आपको लेने हैं। जैसे आप केला ले रहे हो तो उसका छिलका जो हम अंदर खाएंगे वो इतनी क्वांटिटी में होना चाहिए, छिलका उसमें काउंट नहीं होगा। तो चार टाइप के आपको फल लेने हैं। दोपहर बारह बजे तक आपको सिर्फ यही खाना है। क्वांटिटी से ज़्यादा ले सकते हो जितनी आपकी बनती है वेट के हिसाब से, उससे कम बिल्कुल भी नहीं लेना है भूल कर भी। उससे ज़्यादा लोगे तभी यह sugar के लिए काम करेगा, ठीक है। बारह बजे तक आपको यही लेना है। भूख दोबारा लगे दोबारा ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कम नहीं लेना है, ज़्यादा आप ले सकते हो। अब आता है दोपहर का, जैसे भोजन करते हैं तो दोपहर के भोजन में आपको क्या करना है, दोपहर के भोजन में आपको लेना है चार टाइप के ही सलाद। कितना लेना है, आपका वेट उसको पांच से गुणा करो इतना ग्राम में। जैसे साठ है तो साठ को, या फिर जैसे आपका वेट साठ है तो कितना हो गया, छह सौ ग्राम बना था ना फ्रूट, तो दो हिस्सों में बांट दो इसको, सलाद को तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ दिन में लेना है और तीन सौ शाम को जब खाना खाओ, जब दो टाइम आपको खाना खाओगे तो तीन सौ दोपहर के खाने से पहले, तीन सौ शाम के खाने से पहले।
दूसरी बात, फलों में कोई भी नमक व नींबू का प्रयोग आपको नहीं करना है। सलाद में भी आपको नमक व नींबू का प्रयोग नहीं करना है। और सलाद हमेशा खाना खाने से आपको पहले खाना है, ये एक रूल। यदि सलाद, इतना सलाद खाने के बाद में आपको भूख नहीं है तो आप खाना छोड़ सकते हो, सिर्फ सलाद से काम चलाओ। यदि सलाद खाने के बाद में भी आपको भूख रहती है तो आप सलाद खाने के बाद में खाना, रोटी वगैरह इत्यादि ले सकते हो, कम नमक मिर्च तेल वगैरह की। तो 300 ग्राम मान लो 60 वेट है तो 300 ग्राम सलाद हो गया, 70 हो गए तो 350 ग्राम हो गए। तो वही रूल है, इससे ज़्यादा ले सकते हो, <clears throat> कम नहीं लेना है। और यही इतना ही सलाद आपको शाम को खाने से पहले लेना है। शाम का खाना आपको 7 लास्ट कर सकते हैं, हद मार के आठ, आठ से लेट आपको नहीं खाना है। हो सके तो 7 बजे से पहले आपको खाना है। और इतना खाना आपको सलाद शाम को भी लेना ही लेना है। वही 4 टाइप के शाम को सलाद लेना है, कोई भी 4 टाइप जो भी आपको पसंद हो ये आपको लेना है। तो बस आपको सिर्फ इतनी ही डाइट लेनी है, बस छोटी सी डाइट है, इसी से आपकी sugar बिल्कुल पूरी तरह से कंट्रोल में आ जाएगी, नॉर्मल लेवल पर आपकी आ जाएगी। और इससे भी यदि किसी की sugar कंट्रोल में नहीं आती है तो वो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबरों पर आप हमसे संपर्क कर सकते हो। उसके लिए हम थोड़ी सी आयुर्वेदिक मेडिसिन आपको बता देंगे, साथ में उसका हम प्रयोग करा देंगे, तो उससे आपकी sugar पूरी तरह से हमेशा के लिए नॉर्मल लेवल पर आ जाएगी और आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। बस, लेकिन परहेज में तो आपको बाद में भी रहना ही पड़ेगा, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज ले वगैरह कर लिया। और हाँ, एक और अनिवार्य बात, धूप आपको अवश्य लेनी है, आधे घंटे की 15-20 मिनट आधा घंटा धूप अवश्य लेनी है और टहलने जाना है लगभग आधे घंटे के लिए। आप बाहर सुबह जैसे उठे फ्रेश होने के बाद में टहलने चले गए, तो ये भी आपको अवश्य करना है। तो यदि ये सारी चीज़ें यदि आपने करी तो आपकी जो sugar है आसानी से ठीक हो सकती है। आपकी जितनी भी दवाइयां हैं वो सारी दवाइयां आपकी बंद हो सकती है, पूरी तरह से छूट सकती हैं। जी हाँ, यह है बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक है ना। तो और देखो, अब कई लोग सोचेंगे कि भाई फल, मीठे फल कैसे खाए। आप मीठा हो खट्टा हो कोई भी बिना सोचे समझे खा सकते हो, आराम से खा सकते हो। बस आपको एक ध्यान में यह, यह रखना है, जो लोग गोली इत्यादि ले रहे हैं उनको पहले या दूसरे दिन ही अपनी sugar चेक जरूर करवानी है, क्योंकि हो गया क्या, इस डाइट को लेते ही तुरंत ही आपकी sugar लेवल घटना शुरू हो जाता है। और मान लिया आपने गोली भी साथ में चालू रखी और डाइट भी साथ में चालू रखी तो आपकी sugar लो हो सकती है। और हाई से ज़्यादा खतरा लो से होता है, हाई में इतना खतरा नहीं होता जितना कि लो sugar में होता है। तो इसलिए आपको लगातार जांच कराते रहना है, हर दिन या फिर एक दो दिन छोड़ करके दो दिन, हर दूसरे दिन आपको जांच जरूर करवानी है। तो जैसे जैसे आपकी sugar लेवल नॉर्मल आता है आपको दवाइयाँ धीरे धीरे कम करते हुए आना है, ठीक है ना। तो ये आपको करना है। और फिर भी किसी भी प्रकार का डाउट हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हो उस नंबर पर। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो के विषय में आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ, तब तक बने रहेगा हमारे साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।